विकसित भारत 2024 के इस बजट में आपका स्वागत है। हम सभी किसानों का स्वागत करते हैं, अभिनंदन करते हैं, जोहार और नमस्कार। सफल देश, समृद्ध किसान, अगर सब भी रखे किसानों का ध्यान। जी हाँ, किसानों का ध्यान भारत जैसे कृषि प्रधान देश में प्रत्येक व्यक्ति रखने की कोशिश करता है, लेकिन सरकार विशेष ध्यान देती है। इसके लिए बजट की भी व्यवस्था की जाती है। किसानों की बहुत सारी अपेक्षाएं होती हैं, उन अपेक्षाओं को पूरा करने की कोशिश की जाती है। सरकार जानना चाहती है कि क्या चाहते हैं किसान हमारे, और इन्हीं बातों को रखने के लिए हम हमारे राज्य के तमाम किसानों को स्टूडियो में आमंत्रित किए हैं। हम इनसे जानने की कोशिश करेंगे कि उनकी क्या अपेक्षाएं हैं। हालांकि अपेक्षाओं का आकाश अनंत है, जितनी भी अपेक्षाएं हैं सारी चीजें पूरी तो नहीं की जा सकती है, लेकिन ये जरूरी है कि अपेक्षाओं को जानना चाहिए और सरकार लगातार इस दिशा में प्रयास कर रही है। वर्तमान समय में बहुत सारे ऐसे प्रयास किए जा रहे हैं विभिन्न क्षेत्रों में, ताकि किसानों को अधिक से अधिक लाभ मिल सके, उनको अधिक से अधिक मुनाफा मिल सके। लेकिन क्या आवश्यकताएं हैं, क्या आशाएं हैं, क्या अपेक्षाएं हैं, आज इसी विषय पर हम चर्चा करते हैं, जानते हैं किसानों की क्या अपेक्षाएं हैं।
मेरा नाम अरविंद कुमार हुआ। जहाँ तक अ, सरकार से बजट में उम्मीद की बात है तो जो समस्याएं हम लोग देख पाते हैं, जैसे कि अभी सरकार के द्वारा बहुत सारा मदद किया भी जाता है। जैसे अभी हम ड्रिप इरिगेशन की बात करेंगे, ड्रिप इरिगेशन में अ, पानी की काफ़ी किल्लत से बचने में मदद मिलती है। लेकिन क्या है कि अभी सिर्फ ड्रिप के माध्यम से खेती करने में बहुत अ, सारी असुविधाएं रह जा बच जाती हैं। अभी उसमें ड्रिप के साथ में जो मल्च पेपर की ज़रूरत होती है, साथ में वो चीज़ भी सरकार को प्रोवाइड करना चाहिए। किसी कृषि कार्य जो है वो पूरी तरह से मानसून पे निर्भर होता है। साल भर खेती करते हैं, साल भर में अगर हम लोग तीन क्रॉप करते हैं, कोई एक आध क्रॉप में प्रॉफिट निकल पाता है तो बाकी दो में मार खा जाते हैं, तो लेबल करते ही बीत जाता है। आज के डेट में जिस तरह से कृषि कार्य में जो भी चीज़ें लगती है, खाद है, बीज है, दवाएं हैं, ये सारी चीज़ों का कीमत आसमान छूते चला जा रहा है। उसके तुलना में अगर हम लोग देखेंगे तो फसलों का कीमत है, चाहे आज आलू की बात करें या प्याज की बात करें या टमाटर, ये सारी जो भी चीज़ें हैं उनका कीमत उसके तुलना में अगर आज सौ गुना बढ़ गया है, जो भी लागत लगता है उसका, उसके तुलना में देखेंगे तो दस गुना भी फसल का कीमत नहीं बढ़ रहा है और महंगाई बढ़ती ही चली जा रही है। ये बोझ कहीं ना कहीं बनते चला जा रहा है, किसान इसके वजह से आगे नहीं बढ़ पा रहे हैं। उसके बाद में और एक बहुत बड़ी समस्या है कि खेती तो क्या है कि गाँव क्षेत्र में जो भी बहुत सारे लोग होते हैं जो खेती करते हैं, और आज अगर रोज़गार की बात करें, रोज़गार पे बहुत सारी चर्चाएँ होती हैं, तो कृषि क्षेत्र में ही सबसे ज़्यादा रोज़गार कहीं ना कहीं लोगों को मिलता है। जो भी किसान खेती के लिए प्लान करते हैं तो उनके माध्यम से लोगों को रोज़गार मिलता है। चलिए, जो भी काम के लिए आते हैं उनको तो जो भी रेट तय होता है किसान उनको पेमेंट करते ही हैं, लेकिन खेती करके किसान को प्रॉफिट होगा इसका कोई गारंटी नहीं होता है। अल्टीमेटली रोज़गार तो वो दे रहे हैं लेकिन खुद बेरोज़गार हैं, अदृश्य बेरोज़गारी छिपी हुई है। तो इन सारी चीज़ों को देखते हुए किसान के लिए जो उस लेवल का जो बड़े लेवल पे खेती करते हैं या लोगों को कहीं ना कहीं रोज़गार मुहैया करा रहे हैं, तो उनके लिए कुछ ऐसा एक माने सहयोग होना चाहिए, गवर्नमेंट को कुछ इसके लिए सोचना चाहिए जिससे कि उनको भी माने टिके रहें। ऐसा ना लगे कि अब खेती छोड़ना पड़ेगा, कोई फ़ायदा नहीं है, सिर्फ माने लेबर और खाद और बीज और ये सब चीज़ का पेमेंट करने के लिए खाली हम लोग लगे हुए हैं, अपने लिए कुछ बच नहीं रहा है। ये सोच ताकि ख़त्म हो पाए।
धन्यवाद अरविंद जी, आपने कई बातें रखी, कई अपेक्षाएँ हैं। क्या सोचते हैं आप, इस बजट में क्या होना चाहिए?
जोहार, मेरा नाम गंदुरा उरांव हुआ। इस बार के बजट से मैं सरकार से उम्मीद रखता हूँ कि किसानों के लिए फसल बीमा हो। फसल बीमा अभी तक झारखंड में केवल धान की होती है, जो भी थोड़ा बहुत कभी लाभ मिल पाता है केवल धान में ही होता है। हम उम्मीद करते हैं कि सब्जी फसल हमारे यहाँ बहुत ज़्यादा मात्रा में उगाई जाती है, सब्जी फसल का भी बीमा हो, क्योंकि सब्जी फसल में कभी-कभी ओलावृष्टि, प्राकृतिक आपदा आ जाने से लाखों का नुकसान हो जाता है किसान को। और मैं सरकार से इस बजट में उम्मीद करता हूँ कि किसानों के लिए कृषि में जो लागत बढ़ रही है उसको देखते हुए कृषि यंत्र को बढ़ावा दे, जो कि सरकार की तरफ से है अभी भी, जो कि बहुत कम मात्रा में मिलता है, पचास परसेंट अस्सी परसेंट सब्सिडी में मिलता है, लेकिन प्रखंड में वही दो चार पाँच और किसान हजारों की संख्या में है। तो इसे थोड़ा बढ़ावा देवे। और किसानों के लिए जिस तरीके से धान का समर्थन मूल्य में खरीद होता है, उसी तरीके से सरकार तो सभी फसलों का समर्थन मूल्य तय कर दी है, लेकिन खरीद का व्यवस्था नहीं है। जैसे कि अभी रागी मड़ुआ का बयालीस रुपया समर्थन मूल्य तैयार कर दिया है, लेकिन इसका बाजार व्यवस्था नहीं है। सरकार की तरफ से तो हो गई है कि हाँ समर्थन मूल्य इतना है सभी चीज़ों का, जैसे दलहनी तिलहनी, लेकिन इसका बाजार व्यवस्था हो। यहाँ तो केवल धान का ही है, लैम्स पैक्स के द्वारा खरीदा जाता है। हम उम्मीद करते हैं कि तिलहनी दलहनी और ये मड़ुआ मक्का सभी का बाजार व्यवस्था हो खरीदने के लिए।
बिल्कुल, धन्यवाद गंदूरा जी। कई बातें इन्होंने रखी, जैसे बीमा के विषय में, कृषि यंत्र के विषय में और एमएस की एमएसपी के विषय में। बहुत धन्यवाद आपका। हमारे साथ एक और अन्य किसान हैं, क्या अपेक्षाएं हैं आपकी, आप क्या सोचते हैं?
मैं नंदलाल महतो झारखंड के किसानों के लिए अच्छा बजट लाए। चूँकि झारखंड एक पठारी क्षेत्र है, किसानों के लिए यहाँ सिंचाई की सुविधा बड़े बड़े नदी या डैम वगैरह नहीं है। झारखंड के किसान अपने बलबूते पर ड्रिप बोरिंग, सोलर पैनल या ड्रिप इरिगेशन से अपने सब्जी फसलों की उपज कर उपज लेते हैं। हम सरकार से यही उम्मीद करते हैं कि सरकार अपने बजट में पूर्ण रूप से झारखंड के किसानों के लिए सिंचाई की व्यवस्था करे और झारखंड के किसानों के लिए सही समय पर उत्तम बीज की व्यवस्था करे, जो कि सही समय पर किसान अपने खेतों में उत्तम बीज डाल सके और अच्छा पैदावार ले सके। हम सरकार से उम्मीद करते हैं कि हम जो भी फसल उपज में लाते हैं, भरपूर फसल कभी कभी हम लोग पैदा करते हैं और बाज़ार में हम लोग उसको सही खपत नहीं कर पाते हैं और बिचौलिया के हाथों हम लोग बिक जाते हैं। सरकार से हम लोग यही उम्मीद करते हैं कि प्रखंड से लेकर पंचायत स्तर पर छोटे छोटे कोल्ड स्टोर का व्यवस्था हो, ताकि हरी सब्जी, तैयार फसल या तैयार किया हुआ सब्जी जो मार्केट से हम लोग फेंकने के बजाय ला के हम लोग कोल्ड स्टोर में रखें और उसको सही समय पर उचित मूल्य पर बाज़ार में हम लोग ले जाकर बेचें। हम लोग का अगर कोल्ड स्टोर का सुविधा हो सरकार के तरफ से, और सरकार से उम्मीद करते हैं कि सरकार कोल्ड स्टोर का व्यवस्था के लिए बजट में लाए। हम लोग ये उम्मीद के साथ हम लोग ये मांग रखते हैं कि प्रत्येक पंचायत में हम लोग का कोल्ड स्टोर का व्यवस्था हो, ताकि हम लोग जो रोड में सब्जी फेंक के आते हैं वो हम लोग वंचित रह जाएं और हम लोग उसको कोल्ड स्टोर में सुरक्षित रखें।
हमारा नाम भदिया महतो है, महिलोंग टाटी सिलवे के रहने वाले हैं। उम्मीद करते हैं कि इस बार जो सरकार बजट पेश करने जा रहे हैं उसमें किसान के बारे फूल के बजट पेश करें, इसलिए कि पठारी इलाका है, यह नहीं पानी की सुविधा है, माने बहुत तरह का असुविधा है जो किसान को इस बार सरकार जो निकले हैं नियम निकाल देंगे, बजट पेश करेंगे तो उसमें हम लोग जो है सो जो पोटास डीएपी दस रुपया में खरीदते हैं, खरीदते थे वो सीधे अभी चालीस रुपया। किसान का मूल एक भी नहीं आता है। हम लोग तो लड़ झगड़ के घर में खेती करने के लिए जुलूम लगल रहते हैं, लेकिन किसान का अभी कोई माने ये नहीं है। इसलिए सरकार से हम कहेंगे कि इस बार सिंचाई का, जिनका सिंचाई का सुख सुविधा नहीं है, सोलर दे दें, बिजली बिल, बिजली तो माने आ नहीं रहा है अभी, बिजली का बहुत कटौती होता है, और सोलर दे दें, और ड्रिप जिसका पास नहीं है वो उसको ड्रिप का सुख सुविधा दे दें, ये प्लास्टिक का भी सुख सुविधा दे दें, जो किसान, गरीब किसान भी करेंगे, छोटा छोटा प्लॉट में भी करेंगे तो उनका बढ़िया निगरानी हो सरकार तरफ से, और जो है से बजट पेश फुल माने किसान को पहला प्राथमिकता सरकार दें।
बहुत बहुत धन्यवाद आपका। बहुत सारे ऐसे किसान भाई हैं जो जैविक खेती करते हैं और जैविक खेती के क्षेत्र में भी बहुत सारी अपेक्षाएं हैं। कोई ऐसे किसान जो जैविक खेती कर रहे हैं और उस विषय पर कुछ बोलना चाहते हैं?
मेरा नाम तरुण पाहन है। झारखंड में लोग चाहता है कि जैविक खेती करें और जैविक खेती अभी झारखंड में बहुत किसान लोग कर रहे हैं, लेकिन जितना खेती हम लोग करते हैं जैविक, उसका बाज़ार हम लोग को नहीं मिलता है। हम चाहते हैं सरकार से कि इस बजट में गांव-गांव, हर शहर तक बाज़ारों की व्यवस्था ज़्यादा करे, जिससे हमारे जो किसान हैं वो उस जैविक खेती का सही फ़ायदा उसको मिले और हमारे किसान खुशहाल रहेंगे। मैं चाहूँगा कि सरकार इस विषय में सोच रही है, लेकिन ये मार्केट का व्यवस्था है, लेकिन जितना बाज़ार का व्यवस्था होना चाहिए कम है, थोड़ा बाज़ार की व्यवस्था को बढ़ाने की ज़रूरत है।
और जैविक खेती आज की तारीख में बहुत ज़रूरी भी है और ये बात बहुत महत्वपूर्ण बात है। बहुत सारी महिला किसान जो हैं हमारे साथ यहाँ पर स्टूडियो में मौजूद हैं। महिलाएं खेती बाड़ी से जुड़ी हुई हैं और इनकी भी अपनी अपेक्षाएं हैं। महिलाएं क्या सोचती हैं?
मेरा नाम पार्वती कुमारी है। मैं ओरमांझी प्रखंड के कुच्चू गांव से हूँ। मैं एक किसान हूँ। जैसे कि भाई बंधु लोग बोल रहे हैं कि जो भारत देश हमारा कृषि प्रधान देश है, इसमें कृषि की प्रधानता है। जे कृषि जो है हमारे देश की रीढ़ की हड्डी है। उसी तरह हम महिलाएं भी खेती के लिए, घर परिवार के लिए एक रीढ़ की हड्डी है।
हम सिंचाई और बाज़ार पर।
उसी तरह जैसा कि पुरुष और महिला मिलकर खेती करते हैं और खेती करने के बाद जब बाज़ार का दिन आता है तो सप्ताह में बाज़ार एक दिन या दो दिन रहता है और वो सब्ज़ी ले तोड़ने में, ले जाने में दो बजा, चार बजा, सही बाज़ार का टाइम नहीं हो पाया तो उचित मूल्य नहीं मिल पाता है। तो सरकार से हम गुजारिश करते हैं कि कि एक बाज़ार समिति का गठन किया जाए। आदमी जब भी अपना फ़सल को तोड़े, काटे, वहीं उसी टाइम पर जाके वहाँ पहुँचा दे और एक बाज़ार समिति का गठन किया जाए।
आप क्या सोचते हैं बजट के विषय में?
मेरा नाम गनसू महतो है। मैं विशेष करके सरकार से अपील करना चाहता हूँ कि जिस तरह से हर घर पर नल से पानी पहुँचा रही है, उसी तरह सरकार हर खेत पर नल से जो है कि पानी का व्यवस्था करें, क्योंकि बहुत ऐसे जगह सरकार जो है कि चेक डैम बनाई हुई है और वो चेक डैम से जो है कि यहाँ पानी जो है कि बह के फिर वो नदी नाले के सहारे फिर वो दूसरे स्टेट पर चली जाती है। तो हम चाहते हैं कि लिफ्ट इरिगेशन के द्वारा हर खेत तक पानी पहुंचाया जाए, जिससे कि किसानों का जो पानी का समस्या है वो सुधार हो और जगह जगह पर बड़े बड़े डीप बोरिंग का भी व्यवस्था करें ताकि हर खेत तक पानी पहुंचे। तीसरी चीज़ है कि बाज़ार की व्यवस्था। बाज़ार की व्यवस्था सरकार को हम अपने ओर से कहना चाहते हैं कि इससे पूर्ववर्ती सरकार ने हमें इजराइल भेजा था पानी का संरक्षण करने हेतु। वहाँ पर हमने देखा कि वहाँ पानी को संरक्षित करके एक जगह से दूसरे जगह ले जाती है और वहाँ जो बाज़ार व्यवस्था है, हमारी जो देश की बाज़ार व्यवस्था है उससे बहुत बेहतर व्यवस्था है। तो वहाँ पर जो है कि यहाँ एक मक्का की कीमत दस रुपया होती है, वहाँ पर एक मक्का की कीमत दो सौ रुपये तक है। तो हमारा अपना देश से, जो भारत देश से है कि दूसरे देशों पर हम एक्सपोर्ट भी कर सकते हैं, जितने नकदी फसल है, साग है, सब्जी है, मक्का है, ज्वार है, ये चीज़ को हम दूसरे देशों पर भी हम भेज सकते हैं। तो ये बाज़ार व्यवस्था भी हमारी सरकार करे तो इससे भी हमारी किसानों की दशा है उसमें सुधार आएगी।
आपकी क्या अपेक्षाएं हैं?
मेरा नाम कार्तिक कुमार महतो है। सरकार से ये उम्मीद करता हूँ और ये ये ग्राफ्टिंग का पौधा हमारे पड़ोसी राज्य छत्तीसगढ़ से आता है, तो मैं सरकार से ये उम्मीद करता हूँ कि वो हमारे विभिन्न किसानों को, जो अनुभवी हैं उन किसानों को इस क्षेत्र में बड़े पॉली हाउस की व्यवस्था करें, ग्राफ्टिंग का संपूर्ण व्यवस्था करें, ताकि हमारे किसानों को, झारखंड प्रदेश के किसानों को बगल के राज्य छत्तीसगढ़ से महंगा पौधा मंगाना ना पड़े और अपने लोकल एरिया में पौधा मिले, ताकि पौधा सस्ता मिले और किसान को उपलब्ध हो सके और वो पौधा लगाएं ताकि अच्छी उपज पाएँ। दूसरी मांग हम यह करना चाहते हैं कि इसी दिशा में हमारे सरकार को पॉली हाउस, यानी कि अभी तत्काल में कुछ समय बीच बीच में टमाटर का महंगा हो जाना, ये बहुत बड़ा पॉइंट है। हमारे सरकार किसानों को पॉली हाउस उपलब्ध कराए ताकि बंगलोर का जो सिस्टम है वहाँ पे पॉली हाउस में टमाटर उपजाया जाता है और मतलब गैर मौसम में, जहाँ पे जिस मौसम में कहीं पे नहीं उपजाता वहाँ पे उपजा लिया जाता है, क्योंकि पॉली हाउस में खेती होता है। तो इस बजट में हम चाहता हूँ कि सरकार बड़े बड़े पॉली हाउस मुहैया करवाएं और किसान ताकि उसमें टमाटर मौसम बगैर मौसम के भी उपजा सके और महंगा रेट में बेच सकें।
मैं मनोज महतो, ग्राम चुट्टू। ये फसल बीजा है, ये सब टाइम से मिल जाए। पंचायत में कांके प्रखंड में आता है, वो सब हर तरफ से सब गाँव में समय पर पहुँच जाए और सभी को समय से मिल जाए तो अच्छा तरह से खेत में लगा सकें और समय से बीजा का उत्पादन कर सकें। और बाज़ार का व्यवस्था तो बता ही दिए और साथ में ग्राम पंचायत में जिला परिषद है, ये सब मुखिया हैं, वो सब जो किसान को अच्छे से उत्पादन करते हैं, उनको कोई प्राइज वगैरह वितरण करते हैं तो उनके द्वारा हो जाए और गाँव में ही गाँव के लोग के साथ दिया जाए और उनको देख के दूसरे किसान लोग खुशी में और अच्छी तरह से खेत में और खेती करें बढ़िया से।
आ, बहुत सारी अपेक्षाएँ हैं, आप क्या सोचते हैं इस बजट में क्या होना चाहिए?
मेरा नाम प्यारेलाल महतो हुआ। ये सरकार से हम उम्मीद करते हैं कि ये बजट लाएँ। और आप हमारे किसान लोग, कई भाइयों ने बोला कि ओलावृष्टि होता है, हमें बेनी मिल, ये मुआवजा मिलना चाहिए, उसका एक प्रबंध व्यवस्था होना चाहिए। हम पूंजी लगाते हैं, मान के लिए ड्रिप की खेती किए, जिसमें एक एकड़ का ड्रिप हम लगाते हैं प्लॉट में तो हम हमें एक लाख रुपया प्लस पूंजी मेरा लगता है। और अगर ओलावृष्टि मेरा पड़ता है, हो जाता है, हर साल हमारे झारखंड में रांची में पड़ता है, आप लोग पेपर के माध्यम से भी देखते होंगे, है ना। तो अगर हम एक एकड़ में ब्लीचिंग करके खेती करते हैं, ओलावृष्टि होता है तो हमें लाखों का नुकसान होता है। और गवर्नमेंट हमें क्या मिलता देता है, अढ़ाई से तीन हज़ार चार हज़ार रुपया हमें मतलब आपदा प्रबंधन के हिसाब से वो हमें एक प्रोत्साहन राशि देता है। तो उससे किसानों का कमर टूट जाता है और किसान फांसी लगाकर मरने का काम करता है। क्या है कि किसान बैंक से लोन लेता है लाखों रुपया, तब जाके खेती करता है। तो ये गवर्नमेंट हमें इस तरह का जो भी मतलब नुकसान होता है जिसमें गवर्नमेंट हमें संतोषजनक मतलब मुआवजा देने के काम करे।
जैसे होता है कि कृषि में मृत जो होता है मतलब समय से हम लोग को जैसे नहीं मिलता है। जैसे अभी धान खरीदे, पायनियर खरीदे तो पहले दिया एक सौ, दो सौ सत्तर रुपया। उसके बाद फिर जब धान ख़त्म होने लगा तो फिर चार सौ रुपये कर दिया। तो जो किसान उसमें खरीद नहीं पाता है तो अगर जल्दी से अगर मिल जाए, जैसे हम लोग सब चीज़ का खेती करते हैं, मड़ुआ है, धान है, उड़द है, मकई है, लेकिन समय से नहीं मिलता है। अब जब हम लोग धान का किसी तरह से खरीद के मतलब लगा देते हैं, तब कृषि मित्र बोलता है कि धान आ गया, उड़द आ गया, अरहर आ गया। अभी अभी तक अभी हम लोग को नहीं मिला है, हम लोग लगा दिए उसको। अभी कृषि मित्र बोल रहे हैं कि अब पंद्रह दिन के बाद आएगा, तो फिर किसान क्या करेगा? उसको ले करके तो उसको खाएगा, तो बुनेगा है नहीं। यही सब करके हम लोग किसी तरह लगा लेते हैं। और पानी का सुविधा जो है कहीं कहीं मतलब नहीं रहता है।
कहीं पर हम लोग अगर किसी तरह का कोई तालाब मिलता है, वहाँ पर अब हम लोग मशीन लगा देते हैं, बिजली वाला मशीन तो जाके बिजली विभाग वाला मशीन और तार को सबको ले जाता है। अब इससे भी हम लोग के किसान बोलता है कि किसान का लिए हम लोग को फ्री बिजली देते हैं, पानी देते हैं, लेकिन ऐसा कुछ बात नहीं होता है। हम लोग से बहुत बड़ा नुकसान होता है इसलिए में। जो हम अभी लगाए थे करीब पाँच सौ कोपिता लगाए थे। कोपिता कुछ मतलब इतना बड़ा बड़ा हुआ, पत्थर ऐसा मारा कि एको पीस नहीं बचा।
महिला किसान होने के नाते बजट में अब क्या होना चाहिए, क्या सोचती हैं?
देवी हुआ और मैं रांची झारखंड से बिलोंग करती हूँ। और <clears throat> ये विकसित भारत बजट में हम यही कहना चाहेंगे कि जब भी हम लोग खेती करते हैं तो उसका जो मिट्टी होता है उसमें उर्वरा शक्ति अभी ख़त्म होते जा रहा है। हम लोग रासायनिक का प्रयोग खाद का बहुत ज़्यादा कर रहे हैं और उसमें जब भी हम लोग कोई खेती लगाते हैं, जैसे आलू हुआ, बैंगन हुआ या टमाटर हुआ, मिर्चा हुआ, तो उसमें क्या होता है कि जब फलने फूलने लगता है तो दीमक लग जाता है, चींटी लग जाता है। तो हम सरकार से यही अनुरोध करते हैं कि जैविक खाद का मतलब उपयोग कराया जाए बाज़ार में, या तो जो भी हम लोग का प्रखंड है उस प्रखंड में पंचायत लेवल में आए, ताकि हर किसान को वितरण हो और अच्छा से उपज हो खेती का। और जैविक खाद से हम लोग का स्वास्थ्य भी अच्छा रहेगा और जो भी बीमारी हम लोग सुनते आ रहे हैं वो बीमारी भी, बीमारी में सुधार आएगा।
आपकी अपेक्षा है कि जैविक खेती को ज़्यादा से ज़्यादा महत्व दिया जाए, ज़्यादा से ज़्यादा। बिल्कुल सरकार इस दिशा में काम भी कर रही है। आप क्या सोचते हैं?
नमस्कार, मेरा नाम संदीप पाहन है। झारखंड रांची में ये पठारी इलाका है। तो पठारी इलाका है तो इसमें पानी जमाव के लिए ये जगह जगह पर चेक डैम बनाया जाए, जिससे पानी जमे और यहाँ खेती के लिए ज़्यादा पानी का बहुत बड़ा महत्व होता है। तो इसमें जो है सो ड्रिप बोरिंग किया जाए और इसमें जो है सोलर पंप लगाया जाए, जिससे किसानों को पटाने में सुविधा मिले और जगह जगह हर प्रखंड में कोल्ड स्टोर बनाया जाए, जिससे फ़सल जो है बर्बाद ना हो। इतना ही करके।
मैं बुढ़मू प्रखंड से हूँ, गाँव खखरा से, और मैं एक किसान हूँ। अगले बार जैसे हम लगाए थे तरबूज, एक लाख का मेरा ये हो गया था ओला दृष्टि से, तो अभी हमको कुछ नहीं वहाँ से जैसे कि जो बोले बीमा उमा, सो वहाँ से हम लोग को कुछ नहीं मिला था। तो ऐसा मेरा लाखों का नुकसान हो जाता है, इसलिए सरकार से मैं यही कहना चाहता हूँ कि मेरा कुछ जैसे बीमा द्वारा अगर ओलावृष्टि या फिर कुछ हो जाए तो उससे मेरा नुकसान होता है तो सरकार कुछ सहयोग दे।
मेरा नाम पुष्पा देवी है और मैं बेड़ो प्रखंड की हूँ। जैविक खेती तो हम घर में करते हैं, गाय भी पाले हैं और गाय के तेईस मेरा दो हज़ार तेईस में दो गाय मर गई, जिसे हम मेघा डेयरी से जुड़े हैं और उसमें मेघा डेयरी से जो सर सब जाते हैं, उन लोग से भी हम बोले कि बीमा करवाया जाए गाय के लिए, तो उन लोग भी अभी तक एक साल बीत गया, लेकिन एक साल नहीं बताए हैं कि कहाँ से बीमा होगी, क्या होगी। तो गाय के लिए, गाय को बीमा होनी चाहिए। धान का हो गया, गेहूँ का हो गया, उस सब का बीमा कर भरवाते हैं, पेपर जहाँ तहाँ जाती है, ब्लॉक तक चल जाती है, लेकिन आगे पता नहीं कहाँ क्या होता है उसका कोई पता नहीं है। तो बीमा की सुविधा किसान को होनी चाहिए और जो नुकसान होती है लेबर देते ही किसान को माने घर में बचता नहीं है, जैसा महँगाई चल रहा है।
बीमा की सुविधा ये एक महत्वपूर्ण प्रश्न है। बहुत सारे ऐसे किसान हैं जो चाहते हैं कि बीमा बीमा की व्यवस्था है लेकिन इसकी जानकारी सही ढंग से नहीं हो पा रही है और आप तक नहीं पहुंच पा रही। आप क्या सोचती हैं?
मेरा नाम सुशीला एक्का है। मैं ये कहना चाहती हूँ कि हमारे किसान कृषि से आधारित हैं और किसान हो, होने के नाते हम सबसे पहले तो हम पानी से पानी पर निर्भर करते हैं। जब हमारे खेतों में पानी ना दें तो खेती कैसे हो? इसीलिए हमारे किसान को चाहिए कि कुआँ या तालाब या तो डीप बोरिंग इसका व्यवस्था होनी चाहिए। और इन साल जो ओलावृष्टि हुई, जिसमें बीमा कराया गया, उसमें भी कोई फ़ायदा नहीं मिला है। इसीलिए सरकार से अनुरोध है कि जो खेती के, खेती से नुकसान होता है किसान को, उसमें बीमा का पैसा सही मिलना चाहिए। और हम ये कहना चाहेंगे, हम महिला, हर एक गाँव में महिला समूह है, महिलाओं को महिलाओं को भी सरकार से कोई रोज़गार मिले तो अच्छा अच्छा हो, जिससे कि महिला घर बैठे भी अपना रोज़गार कर सके, अपना फ़ायदा परिवार के लिए कर सके। और हम ये कहना चाहेंगे कि खेती के लिए विशेष हमारे यहाँ पानी की व्यवस्था होनी चाहिए। सरकार से ये उम्मीद करेंगे कि पानी की व्यवस्था कराई जाए।
खाद्य प्रसंस्करण की आप बात कर रही हैं, महिलाओं को इससे उद्यम मिलेगा, महिलाओं को इससे रोजगार मिलेगा, इस दिशा में बहुत सारे प्रयास किए जा रहे हैं और इसके लिए जागरूकता भी बहुत ज़रूरी है। आप क्या सोचते हैं?
मेरा नाम बिंदेश्वर महतो हुआ और मैं सरकार से यही चाहता हूँ कि जितने भी छोटे किसान हैं, अभी के ज़माना में तो गाय बैल बहुत कम हो गया है, लोग बैल बिल्कुल भूल गए हैं, तो उसके जगह में छोटी छोटे पावर टिलर आ गए हैं। तो चाहेंगे कि छोटा पावर टिलर में सब्सिडी ज़्यादा से ज़्यादा किसान को मिले। अभी तक कोई भी पावर टिलर में सब्सिडी लागू नहीं है। बीज और खाद का कीमत के अलावा लेबर का कीमत बढ़ गया है और जिस मुताबिक हमको बाज़ार मूल्य मिलता है, बिल्कुल बचत नहीं होता है। तो सरकार से चाहेंगे कि जैविक खेती के आधार पर जैसे यूरिया, डीएपी, एनएपी जो हुआ, उसके जगह पर जैविक खाद कोई ऐसा मुहैया किया जाए सब्सिडी रेट पर, जिससे किसान उसी को उपयोग करे डीएपी के जगह। इस पर ज़्यादा से ज़्यादा बल दिया जाए।
हमारे यहाँ जो उर्वरकों में सब्सिडी दिया जाता है, उसी तरह आप चाहते हैं कि जैविक जो हमारे उर्वरक हैं, जो जैविक खाद हैं, उस पर भी सब्सिडी मिलना चाहिए। बिल्कुल।
जोहार, मेरा नाम सुखदेव राम, इटकी प्रखंड। और हम लोग का क्षेत्र में जैसे किसान भाई लोग जैसे जागरूक आधुनिक खेती तौर तरीका नहीं जानते हैं और उनको जानकारी नहीं मिल पाता है, इसलिए पंचायत स्तर का जैसे कृषि भवन भी होना चाहिए। उससे हम लोग को जैसे ट्रेनिंग भी करना होता है तो हम लोग को रांची आना पड़ता है, उससे कम किसान लाभान्वित होते हैं। इसलिए हम लोग पंचायत स्तर से एक कृषि भवन जो कि हम लोग को पंचायत स्तर भी ट्रेनिंग किसान का किया जाए, उससे जो कि आधुनिक तरीका से उससे किसान हम लोग आगे लाभान्वित हो सकते हैं।
निश्चित रूप से बहुत सारी अपेक्षाएं हैं, कई अपेक्षाएं जो किसान भाई रख रहे हैं वो आप तक पहुंच रही है। बहुत सारे ऐसे किसान हैं जो चाहते हैं कि यंत्रीकरण पर जोर दिया जाए, बहुत सारे ऐसे किसान हैं जो खाद्य प्रसंस्करण पर जोर देते हैं, बहुत सारे ऐसे किसान हैं जो सिंचाई चाहते हैं, बहुत सारे ऐसे किसान भाई हैं जो उर्वरकों में सब्सिडी चाहते हैं, खासकर जैविक उर्वरकों में भी। अपेक्षाओं का आकाश फिर से हम कहेंगे कि अनंत है। सरकार इस दिशा में लगातार प्रयासरत है। प्रशिक्षण का काम चल रहा है। किसान भाइयों के लिए प्रसंस्करण के कई इकाई स्थापित किए जा रहे हैं। जरूरी है कि आप इन चीज़ों को जानें, इससे जुड़ें। निश्चित रूप से सरकार का ध्यान आप पर है। आपकी अपेक्षाएं, आपकी आवश्यकताएं अवश्य पूरी की जाएगी, ऐसी उम्मीद है। और एक विकसित भारत का बजट एक विकसित भारत के बजट जैसा ही होगा, ये उम्मीद है। और हमारे जो संकल्प हैं वो निश्चित रूप से जल्द ही सिद्ध होंगे। आप हमारे कार्यक्रम में आए, आपने अपनी बातें रखी, इसके लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। फिर से आप सभी को जोहार, नमस्कार।